हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे HCC की। इसके अंदर भी अगर देखेंगे तो बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनी और तेज़ी आने की संभावना यहाँ पर लग रही है। तो इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं। टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम बात करेंगे। पिछली बार जब हमने वीडियो बनाया था, आप सबको जो हमारा रेगुलर व्यूअर्स है उनको पता होगा, पहला सपोर्ट मैंने बोला था कि अट्ठाईस रुपये के आसपास सपोर्ट ले सकता है, जहाँ पर जो इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आए थे। अगर इसको तोड़ता है तो जो है ये थोड़ा सा नीचे जा सकता है पच्चीस या छब्बीस रुपये तक के आसपास। लेकिन यहाँ पर ये जो है अच्छी बात रही, अट्ठाईस रुपये के आसपास ही जो है इसने सपोर्ट लिया और वापस से इसके अंदर बाउंस बैक आया। अब यहाँ पर जैसे कि थोड़ा सा जूम करें तो आप देख सकते हैं कि ये जो शुक्रवार की कैंडल है, ये आप देख सकते हैं ग्रीन कलर की कैंडल, बुलिश एंगल्फिंग कैंडल बनी। और पिछले अगर देखेंगे तो तीन दिन लगातार बुधवार से गुरुवार अगर देखें तो ये बत्तीस रुपये के आसपास जो है इसने वहाँ पर का हाई बनाया, एक वहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है। आ, इसके अंदर जो है वॉल्यूम अच्छा खासा है, तो ऐसा लग रहा है कि ऊपरी लेवल के ऊपर अच्छा खासा इसके अंदर जो है एक्यूमुलेशन हो रहा है। और आज के शुक्रवार के दिन मतलब की बात करें कल के दिन, तो डिलीवरी वॉल्यूम आप देख सकते हैं कि एक करोड़ और सड़सठ लाख के आसपास का डिलीवरी रही यहाँ पर, तीस परसेंट के आसपास की टोटल वॉल्यूम का। पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखें तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार को यहाँ पर अगर देखेंगे तो बत्तीस रुपये के आसपास का रजिस्टर फेस किया, फिर यहाँ पर भी वही हालत, और यहाँ पर शुक्रवार को भी जो है बत्तीस रुपये के आसपास खुला, थोड़ा सा नीचे आया, उसके बाद उसी लेवल के आसपास जो है इसने वापस जाने की कोशिश की, वहाँ पर रजिस्टर फेस किया। अब सोमवार को क्या हो सकता है, अगर ये गैप अप ओपनिंग हो बत्तीस रुपये से ऊपर तो ऐसा लग रहा है कि ऊपर जाने की संभावना इसकी रह सकती है। पहले तो बात करें इसके वीकली चार्ट की, तो लंबा चार्ट है, इसके अंदर यहाँ से काफ़ी देखें तो एक हायर हाई की सिचुएशन कहीं ना कहीं बनी हुई है, इस तरीके से यहाँ पर लग रहा है। तेज़ी भी आती है, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग भी, फिर तेज़ी, फिर प्रॉफिट बुकिंग, अब वापस से इतनी तेज़ी आई। अब ये जो इसने यहाँ पर एक हाई बनाया था, इसके पहले भी इकतीस बत्तीस रुपये का, इकतीस रुपये के आसपास का एक हाई बनाया था, इस हफ्ते इसके ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। तो अगर तेज़ी आती है तो कहाँ जा सकता है वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। और ये वीकली चार्ट लंबा चार्ट लगाया है, तो यहाँ पर अगर सक्सेसफुली अगर तेज़ी आती है, ब्रेकआउट आता है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो है यहाँ पर इसने एक चालीस रुपये तक जाने की इसकी संभावना रह सकती है, अगर चार्ट की, टेक्निकल चार्ट की अगर बात करें, क्योंकि यहाँ पर जब इसके अंदर गिरावट आई थी और उसके बाद अब ये तेज़ी आ रही है, तो बीच में कुछ मतलब कि बड़े रजिस्टर यहाँ पर फिलहाल अभी दिख नहीं रहे। और यहाँ पर अगर देखिए जिस प्राइस के ऊपर अभी ये कंसोलिडेशन हुआ, इसी प्राइस के आसपास जो है यहाँ पर तीस रुपये के आसपास पहले भी ये इसने सपोर्ट लिया था, उसके बाद एक जो है बाउंस बैक आया था वो था चालीस रुपये के करीब करीब। तो अगर ब्रेकआउट आता है तो ये चालीस रुपये तक जाने की संभावना इसकी रह सकती है, लेकिन बीच बीच में छोटे छोटे रजिस्टेंस का भी इसको सामना करना पड़ सकता है। तो अब सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है हम देख लेते हैं। ये फिर से इसका वीकली चार्ट है और यहाँ पर जो है जूम किया हुआ है। फाइव और नाइन वीक की जो मूविंग एवरेज है इसके ऊपर भी आप नज़र रख सकते हैं। ये हर हफ्ते हर दिन जो है थोड़ी बहुत इसके अंदर बदलाव भी आते हैं। अभी ये ऊपर जा रही है, इसके आसपास जो है ये सपोर्ट ले रहा है, ये भी आप देख सकते हैं। हालांकि उसके थोड़ा सा नीचे जो है आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं या फिर वहाँ पर जो है स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं। और यहाँ पर भी डेली चार्ट के ऊपर आप इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं, जो कि एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स, उसके लिए यूजफुल रह सकते हैं।
और एक चीज़ और है कि ये वीडियो उनके लिए है जो लोग ऑलरेडी इसके अंदर अपनी होल्डिंग रखते हैं और अभी इकतीस रुपये के आसपास का प्राइस है और ब्रेकआउट लेवल के आसपास है। तो यहाँ पर सबसे पहला इसका सपोर्ट जो है वो हम देख लेते हैं। तो पहला सपोर्ट डेफिनेटली तीस रुपये के आसपास है, क्योंकि ये राउंड फिगर नंबर्स भी है। उसके नीचे की अगर बात करें तो अट्ठाईस रुपये का लेवल यहाँ पर दिख रहा है और उसके नीचे की अगर बात करें तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास का सपोर्ट। तो इन तीनों ही सपोर्ट जोन को आप देख सकते हैं। तीस रुपये का सपोर्ट और उसके बाद अट्ठाईस रुपये के आसपास, क्योंकि यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था। पच्चीस रुपये के आसपास का सपोर्ट, क्योंकि यहाँ पर पिछली बार इसने सपोर्ट लिया था इस लेवल के आसपास। और इन सपोर्ट और रजिस्टेंस के लेवल को पच्चीस पचास पैसे आप ऊपर नीचे रख सकते हैं because of volatility volatility रहती है इसलिए। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस तो इसका डेफिनेटली बत्तीस रुपये के आसपास का जोन ही है, क्योंकि यहाँ पर तीन दिन तक जो है इसके आसपास इसने रजिस्टेंस लिया है। उसके ऊपर अगर ये निकलता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये चौंतीस रुपये से लेकर पैंतीस रुपये तक जा सकता है शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो। और अगर अगर इस लेवल को पार करता है तब जो है ये अड़तीस रुपये से लेकर चालीस रुपये तक जाने की इस मतलब की कोशिश कर सकता है। तो ये सब यहाँ पर बात हो रही है पॉसिबिलिटी की। तो ये सभी के सभी ये जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर आप चाहे तो नज़र रख सकते हैं। और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो इसके ऊपर हम टाइम टू टाइम अपडेट लाते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों हमारे चैनल को। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर भी ज़रूर करें। हमारे दूसरे वीडियोस भी ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.